2022 के इस चुनाधी महोवा यात्ता में अब मुराकात हुई है समाजवादी पाटी से उम्मिदार, पंडित भागीरजी से सातमारे मौजूद है व्यापार मंदल से यापर अध्यक्ष भी है और इस बार समाजवादी पाटी से दावेदारी की तयारी है सर क्या क्या सबस्य अभी तक आपको दिखाई दे रहे हैं अपने इस छेत्र में बहिया इस सरकार में अपने छेत्र में इद्दम उपेक्षित बातबन मिला है यहाँ पर मैं देख रहा हूँ ब्यापारी, किसान, मजदूर इनकी हर चीज में बड़ी दुर्दसाएं हैं और यह सरकार हवा हवाई काम करती है वो घाटन कर देती है, पूजन कर देती है और जो है काम कुछ नहीं करती ऐसी बहुत सारी यहाँ लिस्ट है मेरे पास कि जो काम इनोंने कहे और उसका पूजन भी कर दिया, लेकर किया नहीं या किया तो अधूरा डला है, सालों सालों से बरबाद है यही सब कारण है दोजा बाइस चुना हुआ रहा है, व्यापारी हिद के लिए काफी काम किया है अपने व्यापारियों के बीच में एक अच्छी चवी रखते हैं आप दोजा बाइस चुना हुआ रहा है, ऐसे में किन-किन मुद्दों को लेकर चुना हो लेंगी ऐसे कौन से मुद्दी होंगी जिनको अगे लेकर आदिया जबकि रोटी और कपड़ा और मकान यह आम जनता की जो है पराख होती है आम जनता के लिए अवश्यक्ता होती है और उस पे भी वो बढ़ाई पड़े हैं पहले कपड़ा के उपर एकदम एक पैसा जी एस्टी और ट्रेक्स नहीं था लेकर उनने पहले पांच किया अब बारा कर रहे हैं जिससे आम जनता हलाकान होगी आम जनता को कश्ट होगा और बैपारियों को भी परिशानी पड़ेगी तो यह चीज है अभी यहां बगल में हमाई महोवा जिल्हा में ही एक कबरई छेत रहें कबरेशेत बहुत बड़ा इंडस्टी यह क्रेशा रुद्यों क्रेशा रुद्यों में ददस कड़ोर आप पांच कड़ोर की बड़े बड़े प्लांट लगते हैं और मैं दिन गया तो वहाँ इस दसा को देखा कि वह मरे ही चुका पा रहे हैं उनका उनने जो लॉल लिया है वो सब बर्बावद हो रहे हैं और जो उनके घर मकान बिकने की कगार पे हैं क्यूंकि गवर्मेंट ने ऐसी नीती अपनाई पट्टे नहीं दिये गए उनको और बैपार को प्रभावत कर दिया गा सारा बैपार उठके एमपी सरग गया तो यह बैपारियों की खिलाफ नीती में चलती है इसलिए बैपारी भी दुखिय है किसान भी दुखी है किसानों के साथ में कहते हैं कि हम दुग ना कर देंगे आपकी भाविक रही है किसान का आइटम मद्दा है और अनद चील तेजंदो हो रही हैं जो चार सो रोपे का था वह अच्छा उप्योग हो रहा है और कुछ आती नहीं है कर योजना है डालती भी तो उनका जो बिरिष्टा चार की भैट चड़ जाता है कोई फील्ड में कोई काम नहीं देखता हम ने यह देखा इसलिए उपेक्षेत हो के हम जो है इससे सरकार को ब बढ़ ऑब यहां चुनाओ लड़ा जाए हैं अभरे जिस चुनाओं का समय है ऐसे में कई उम्मीदार आ रहे हैं आप उमीदारी दर्सकार आ रहे हैं और विकास की मुद्धे ए और अन्ने मुद्धों पर बात कर रहे आप भी व्यापरिषित के मुद्धियां कर रहे हैं जो बिधायक नहीं है मैं देख रहा हूं के कोई भी दूर्दसा में परवरतृ नहीं दीक है 40 साल से मुझको देखते हुए मैं देख रहा हूं बराबर लेकिन महोवाजिस्ट का दास है महोवा के लिए कोई भिसेस काम नहीं किया हवा हवाईını होती रही तो जो है इन उम्मीदों के साथ यहां एक इंटर कालेज है केबल कन्याओं का एक इंटर कालेज बना पड़ा है हमने हमने खुद जो है डियापार मंडल के लेटर पैड में डिया पन दिया था सतेन साथ थी जब तब से जो है वो ज्यादा से ज्यादा उसमें 4-6-10 रुपए का खर्चा आ नहीं है अस्पताल में देखिया अठाइस तीश डाक्टर की जगह केबल दस पाट डाक्टर है अभी तीन चारों की अभी भरती की है देखिए वो एक हब्ते दस दिन से जो है वो बैठे है हमारे यहीं के युवा बर्ग है सत्मे जैते के नाम से उनकी एक टीम है वो काम कर रहे हैं उन्होंने वह भी किया इनके खिलाब प्रदर्शन भी कर रहे हैं सरकार को कोई जू नहीं रहे हैं मात रहा चार्च है डाक्टर है अच्छे और वह भी अभी एक डाक्टर का भी इसी दोरान ट्रास्पर कर दिया गया और गुपता जी केडी गुपता साहब है थे वह अच्छे डाक्टर थे ऐसे और भी कई तो कोई विवस्ता नहीं है यहां हला मचाते हैं कि हम वह देना हैं यहां दोसो बैट का अस्पताल यहां वह बना देंगे यहां मेडिकल वगएरा लेकिन हला वह उसी अस्पताल को नहीं समाल पा रहे हैं तो ऐसी पोजीशन है यहां कोई ठोस काम जमीन पर नहीं हो रहा है तो अगर यहां की जनता इस बार आप की उमिद्वरी सुईकार करती है आपको मौका देती है तो ऐसी कौन सी चीजे होंग यहां की जनता को मिलेंगे लेकिए सर प्रतम हमारा उद्देश है स्वास्त सिक्षा और किसान की मुद्दे किस यहां व्यापारी किसान मतलब जो सामान वर्ग है उसको कोई तकलीफ नहों उसके लिए काम करना पड़ेगा और स्वास्त के लिए विसेश दिहान देना पर उन पर जोरदारी से काम किया जाएगा और किसान के लिए पानी की विवस्ता और अन जो है उनकी खाद बीज इत्यादी की सही रेट पर उन्हें मोहिया कराना और सबसे बड़ा मुद्दा एक और है अन प्रदेशों में यहां बिजली के रेट कम है लेकिन हमाएं उत्त यूनित बिजली के लिए हम छोटे लोगों को फिरी ही रखेंगे यह जो भी और किसानों के लिए सुब्दा दी जाएगी यह सारी लाइट सचाई की सुद्दाइं जो दी जाएगी वो किसानों के हित्में होंगी तो किसान जब सही काम करेगा सब उपारजन अधिक होगा तो यहां विकास की गंगा भाएगी जब तक किसान यहां का सुद्रन नहीं होगा तब तक विकास नहीं होगा और जो बाहर से योजन आये हैं उन्हें देखके ठोज अपने जमीनी इस तर पर काम करवाना पड़ेगा यहां हबा हबाई करके अभी आपको एक बाहर दिखात हैं एक योजना बिजली की यहां चली बिजली से उन्होंना जो है इस रामकथा में वह बिजली का तार बिचाया और दो साल पहले वो जो है सुनु होया था काम अखले से आदो जी की योजना थी इसके बाद एक आज साल पेंडिंग डाले रहे फिर सुरू किया और दो साल पहले वो पूर्ण हो गई है लेकिन आप तक उससे एक भी कनेक्शन जला नहीं अभी चलके आपको फोटो दिल वाएंगे अंडर गाउन तार बेवस्ता सारी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ बेल आइकोन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुँचे तुरंद आप हमें इस्टार ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलू कर सकते हैं हमारे आईडी है अट ते रेट ज्यम्धी डियो स्लाश